हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेग्नेंसी के दौरान पढ़ना क्यों ज़रूरी है और इससे आपको कौन-कौन से फ़ायदे मिलते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं मेरी इस वीडियो को तो पेज को फॉलो ज़रूर करें और वीडियो पसंद आने पर लाइक भी करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, कहा जाता है कि जिस तरह आपके शरीर को ठीक रखने के लिए व्यायाम ज़रूरी है, उसी तरह आपके माइंड को ठीक रखने के लिए, अच्छा बनाने के लिए रीडिंग करना यानी पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। प्रेग्नेंसी के दौरान कई महिलाओं के मन में अलग-अलग तरह के विचार आते हैं और ज़्यादा सोचने की वजह से कई बार डिप्रेशन और तनाव जैसी समस्याएं सामने आती हैं।
है। है।
आपका ज़्यादा सोचना या फिर तनाव लेना आपके शिशु के लिए खतरनाक साबित हो सकता है।
है।
खास तौर पर प्रेग्नेंसी के नवे महीने में महिला का पॉजिटिव रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपके होने वाले बच्चे पर किसी भी तरह का बुरा प्रभाव ना पड़े। इसलिए गर्भवती महिलाओं को अच्छी-अच्छी बातें पढ़ने की और सुनने की सलाह दी जाती है प्रेग्नेंसी। ये बात तो आप जानते ही होंगे कि हमारे शरीर का कमांड हमारे दिमाग के पास होता है।
में। है।
हमारे दिमाग में जैसे ख्याल आते हैं हमारी बॉडी वैसे ही रिएक्ट करती है।
है।
गर्भ में पल रहा शिशु डायरेक्टली अपनी माँ से जुड़ा हुआ होता है।
है।
माँ जो भी कुछ खाती है, महसूस करती है, देखती है, सुनती है, वैसा ही प्रभाव उसके बच्चे पर पड़ता है।
है।
इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं को पॉजिटिव रहने की सलाह दी जाती है।
है।
मन में किसी भी तरह के नेगेटिव विचार ना आए, इसके लिए बुक रीडिंग करना बहुत ही अच्छा माध्यम है जिसके जरिए मन को सही दिशा में लाया जा सकता है। अगर आप प्रेग्नेंसी में अच्छी अच्छी किताबें पढ़ती है तो मन में नेगेटिव विचार नहीं आएंगे और आप रिलैक्स फील करेंगे।
है। की।
प्रेग्नेंसी में नॉलेज वाली बुक्स पढ़ने का सबसे ज्यादा फायदा आपके होने वाले बच्चे को मिलता है।
है।
प्रेग्नेंसी के छठे महीने के बाद शिशु की समझने की कैपेबिलिटी डेवलप हो जाती है और इस दौरान अगर माँ बुक पढ़ने की आदत डालती है तो आपके शिशु का दिमाग भी तेज होगा। प्रेग्नेंसी के दौरान मन में कई तरह के ख्याल आते हैं, साथ ही डिप्रेशन और तनाव का जोखिम भी बना रहता है। ऐसे में एक अच्छी किताब पढ़ने से आपको इन सभी समस्याओं से निजात मिल सकती है। प्रेग्नेंसी के दौरान महिलाओं का मूड स्विंग्स होना ये बहुत ही नॉर्मल और साधारण सी बात है।
है।
इस दौरान अक्सर महिलाएं इरिटेट हो जाती है, बात-बात पर चिड़चिड़ापन या फिर गुस्सा आना नॉर्मल बात हो जाती है।
है।
ऐसे में एक अच्छी किताब पढ़ना आपके मूड को अच्छा बना देती है। मूड स्विंग की समस्या से आप दूर रह सकती है। प्रेग्नेंसी के दौरान महिलाएं कोई भी प्रेग्नेंसी से जुड़ी किताबें पढ़ती है तो उनका पूरा दिन अच्छे से गुजर जाता है और प्रेग्नेंसी से जुड़ी बहुत सी जानकारी भी आपको मिल जाती है।
है।
आपके मन में जो बहुत सी उलझनें चल रही थी वो भी बंद हो जाती है।
और है।
आपके लिए और आपके बच्चे के लिए कौन-कौन सी चीजें फायदेमंद है ये जानकारी भी आपको किताबें पढ़ने से मिल जाती है। इसी के साथ अगर आप डिलीवरी से जुड़ी हुई किताबें पढ़ती है तो आप अपने आप को डिलीवरी के लिए तैयार करती हैं।
है।
मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से आप तैयार हो जाती है डिलीवरी के लिए। प्रेग्नेंसी में बच्चों से जुड़ी किताबें पढ़ने से माँ को अपने बच्चे की केयर करने के लिए बहुत सारी जानकारी मिल जाती है, जिससे आपको बच्चे की परवरिश करने में काफी ज्यादा हेल्प मिलती है।
है।
पहली बार माँ बनने का एहसास बहुत ही ज्यादा स्पेशल होता है, लेकिन इस दौरान अगर आप पेरेंटिंग की किताबें पढ़ती है तो ये भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित।
होगा।
पेरेंटिंग से जुड़ी किताबें पढ़ने से आप अपने पेरेंटिंग एक्सपीरियंस को और ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। जन्म के बाद शिशु की कैसे केयर करनी है, उसे कैसे उठाना है, खिलाना है, पिलाना है, ये सारी चीज़ें आपको बुक्स पढ़ने से मिल जाएगी।
है।
प्रेग्नेंसी के दौरान धार्मिक किताबें पढ़ने से महिला का मन शांत रहता है और साथ ही इससे आपके गर्भ में पल रहे शिशु को अच्छे संस्कार भी मिलते हैं। बच्चे को गर्भ में खुश रखने के लिए महिलाएं कार्टून और कहानियों का भी सहारा ले सकती हैं। ऐसा देखा गया है कि कहानियों और कार्टून्स के जरिए बच्चे चीजों को आसानी से समझ लेते हैं, इसलिए ये आपके लिए बहुत ही बेहतर ऑप्शन है। कई बार प्रेग्नेंसी में महिलाओं को नींद न आने की समस्याएं भी रहती हैं। ऐसे में आप नींद न आने की समस्याओं को अच्छी बुक्स रीडिंग करके कम कर सकती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप भी प्रेग्नेंसी में अगर आप तक बुक्स नहीं पढ़ रही होगी तो आपसे बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर देगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.